Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ White Forest Cake की रेसिपी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें उस बर्तन को तैयार कर लेना है जिसमें हमें केक को बेक करना है। तो यहाँ पर प्री हीट होने के लिए मैंने एक बड़ा सा पतीला चढ़ा दिया है। इसके ऊपर जो लिड मैंने रखा है उसका छेद मैंने बंद कर दिया है ताकि जो हीट है वो बाहर ना आए। और पतीले में मैंने सॉल्ट डाल दिया है और इसके ऊपर रख दिया है एक मेटल का स्टैंड। तो हमें यहाँ पर 10 मिनट जो है लो फ्लेम पर पतीले को प्री हीट कर लेना है। तो मैं यहाँ कवर कर दे रही हूँ और प्री हीट होने देते हैं बर्तन को। अब यहाँ पर हमें केक टिन को तैयार कर लेना है। तो इसके लिए मैंने एक पेपर को केक टिन के साइज़ का कट करके डाल दिया है। कोई ज़रूरी नहीं कि आप बटर पेपर यूज़ करें, मैंने प्लेन पेपर ही यूज़ किया है। इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है ऑयल। अच्छी तरीके से जो है हमें ग्रीस कर लेना है केक टिन को। तो पेपर के अलावा मैंने चारों तरफ अच्छे तरीके से ऑयल को लगा दिया है। इसके बाद थोड़ा सा सूखा मैदा जो है वो डस्ट कर देंगे। अच्छे तरीके से इस तरीके से फैला देना है। ऐसा करने से बैटर बिल्कुल भी बेक होते वक्त चिपकता नहीं है। अब केक टिन तो हमारा तैयार हो गया। अब हम केक का बैटर तैयार करते हैं। तो यहाँ पर एक बड़े बोल में मैंने डाल दिया है तीन अंडा। अगर आप अंडा यूज़ करना नहीं चाहते तो इसके बदले आप condensed milk का इस्तेमाल कर सकते हैं। अंडे को सबसे पहले मिक्स करके, चाहे आप हैंड मिक्सर या फिर विस्कर जिसका चाहे इस्तेमाल करें, उसके हेल्प से अच्छी तरीके से मिक्स करके हमें अंडे के मिक्सचर को एकदम फ्लफ़ी बना लेना है। ये बहुत ज़रूरी स्टेप है। ये जितनी अच्छे तरीके से हम करेंगे उतना ही अच्छा बनता है केक। तो अच्छे तरीके से मैंने फ्लफ़ी कर लिया है हैंड मिक्सर से इसे मिक्स करके। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें हमें ऐड करनी है। तो मैं दही डाल दे रही हूँ यहाँ पर चार टेबल स्पून। इसके साथ ही मैं यहाँ पर चार tablespoon refined oil add कर दे रही हूँ। दो टीस्पून भरकर मैंने baking powder डाला है, एक चौथाई टीस्पून baking soda और दो तीन पिंच जो है वो नमक ऐड कर दिया है। इसके बाद यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर दूँगी वन टीस्पून vanilla essence, 200 ग्राम मैदा, चीनी मैंने यहाँ पर पाउडर शुगर बना लेना है, शुगर को पीस कर। और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ 200 ग्राम मैदे में 250 ग्राम के करीब चीनी। तो पाउडर शुगर आप कम ज़्यादा अपने मर्ज़ी के हिसाब से जैसा मीठा पसंद करते हो उस हिसाब से डालें। इसके बाद इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करके एकदम स्मूथ बैटर बना लेना है इसका। तो मैंने हैंड मिक्सर से इसे मिक्स किया है और एकदम स्मूथ सा बैटर बना लिया है। दूध का इस्तेमाल मैंने नहीं किया है, ज़रूरत नहीं पड़ी है इसकी कंसिस्टेंसी को ठीक करने के लिए। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप थोड़ा दूध इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध, दही, अंडा जो भी चीज़ें आप इस्तेमाल करें, आप रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए। तो कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है, इसी कंसिस्टेंसी की बैटर होनी चाहिए। तो केक टिन में मैंने इसे डाल दिया है। मैंने फुल जो है केक टिन को हमें नहीं भरना है, थर्टी परसेंट स्पेस हम ऊपर से खाली रखेंगे, क्योंकि बेक होते वक्त जब ये राइज़ होगा तो बैटर ऊपर तो ओवरफ्लो होकर बैटर बाहर की तरफ गिर सकता है। टैप कर देंगे ताकि एयर बबल्स ना रहें। अब मैंने इसे प्री हीट हो रहे बर्तन में डाल दिया है केक टिन को। अब हमें कवर कर देना है इस बर्तन को। शुरुआत में हमें आठ से दस मिनट के लिए फ्लेम को हाई रखना है। तो फ्लेम को हाई रखेंगे आठ से दस मिनट तक और उसके बाद फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और थर्टी मिनट्स तक और बेक कर लेंगे। तो टोटल हमें फोर्टी मिनट्स बेक करना है। तो फोर्टी मिनट्स के बाद ही हम इसे चेक करेंगे। तो जब जब तक हमारा केक बेक हो रहा है हम whip cream तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने 200 ग्राम whip cream लिया है, बिना कुछ इसमें ऐड किए हुए पहले हमें इसे मिक्स कर लेना है। तो दो से तीन मिनट मैं हैंड मिक्सर से इसे मिक्स कर लूँगी पहले। तो स्पीड को थोड़ा कम रखें, बहुत ज़्यादा तेज़ स्पीड में हम शुरुआत में मिक्स नहीं करेंगे। मैंने मिक्स कर लिया है दो से तीन मिनट। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा मैदा डाल रही हूँ ताकि जो हमारा whip cream है थोड़ा सा हार्ड बने। इसके साथ ही इसमें मैंने सॉल्टेड बटर जो है वो ऐड कर दिया है पचास ग्राम। पाउडर शुगर डाल देंगे। पाउडर शुगर मैंने एक बार में नहीं डाल रही हूँ, थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएँगे और मिक्स करते जाएँगे जब तक whip cream जो है अच्छी तरीके से तैयार नहीं हो जाता है। Vanilla essence ऐड कर देंगे, मैं भूल गई थी। इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो पाउडर शुगर जो है आप अपने मर्ज़ी से कितना मीठा आप क्रीम चाहते हैं उस हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं। मैंने 200 ग्राम ही इसमें ऐड किया है पाउडर शुगर। चलिए अब इसे हम रख देंगे फ्रिज में थोड़ी देर सेट होने के लिए।
अब हम चेक कर लेते हैं, 40 मिनट्स हमें हो चुके हैं केक को बेक होते हुए। चेक कर लेंगे केक अच्छी तरीके से बेक हुआ है कि नहीं। तो मैं यहाँ नाइफ़ से चेक कर रही हूँ, आप टूथपिक या नाइफ़ जिसके भी हेल्प से चेक करना चाहें कर लें। नाइफ़ बिल्कुल क्लीन आया है, केक अच्छी तरीके से बेक हो चुका है। अब हमें यहाँ फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और अच्छी तरीके से हमें केक को ठंडा कर लेना है। बिल्कुल हम गर्म में केक टिन से बाहर नहीं करेंगे केक को, वरना केक जो है अच्छी तरीके से बाहर नहीं आएगा और टूट जाएगा। तो बिल्कुल अच्छी तरीके से ठंडा हो जाने दें इसे। तो ये अच्छी तरीके से जब ठंडा हो गया है तो मैं इसे नाइफ़ से इसके साइड्स को रिलीज़ कर रही हूँ ताकि ये आसानी से केक टिन से बाहर आ जाए। तो चारों साइड से मैं इसको रिलीज़ कर लूँगी। चारों साइड से मैंने रिलीज़ कर लिया है। अब एक प्लेट के हेल्प से इस तरीके से, जैसे मैं दिखा रही हूँ, इस तरीके से रखते हुए आप इसे उलट लें। ऊपर की तरफ से हल्का सा प्रेस करेंगे। देखिए ये काफ़ी आसानी से बाहर आ गया है, बिल्कुल भी केक टिन में केक नहीं चिपका था। और पेपर भी देखिए कितना इजीली निकल गया है। बहुत अच्छे तरीके से केक जो है वो बेक हुआ है। अब हमें इसके ऊपर का टॉप, जो सा केक का जो ऊपर का हिस्सा है जो थोड़ा सा उठा हुआ रहता है, उसे हमें हटाकर कट करके लेवल में कर देना है केक को, ताकि जब हम क्रीम लगाएं तो आसानी हो। तो इसके ऊपर का उठा हुआ हिस्सा मैं कट कर ले रही हूँ। देखिए कितनी अच्छी जालियाँ आई हैं, एकदम सॉफ्ट बना है केक। तो हटा देते हैं इस पीस को हम। अब मैं इस केक को दो लेयर में कट कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो तीन लेयर में भी केक को कट कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ा सा इजी तरीके से बता रही हूँ केक को बनाना, तो मैंने सिर्फ दो लेयर में कट किया है। तो दोनों लेयर्स को अलग-अलग कर देंगे। अब यहाँ पर हमें शुगर सिरप जो है यहाँ पर लगाना है इस लेयर्स में। तो शुगर सिरप के लिए आप हाफ कप पानी में दो टीस्पून शुगर को अच्छी तरीके से मिलाकर डिज़ोल्व कर लें और उसके बाद जो है शुगर सिरप केक पर हम अप्लाई कर देंगे। तो सेंटर और किनारे में लगाएं, ये करना ज़रूरी होता है, इससे केक जो है काफ़ी लंबे समय तक सॉफ्ट रहता है, ड्राई नहीं होता है। तो दोनों हिस्सों में अंदर की और ऊपर की तरफ जो है हम सिरप लगा लेंगे इसमें। तो सिरप मैंने इसमें अच्छी तरीके से लगा लिया है बीच में और किनारे पर।
ऊपर के हिस्से में भी लगाया है मैंने। अब यहाँ पर कोन तैयार कर लेंगे। तो ले लिया है मैंने नोज़ल। नोज़ल को इस तरीके से अंदर की तरफ डालना होता है। जैसा भी आपको जो भी नोज़ल पसंद हो, जिस डिज़ाइन का भी आप वो ले लें। और बहुत बार प्लास्टिक का भी इस तरीके का आता है, वो हमें अंदर डाल लेना होता है कोन के, और उसके बाद उसके ऊपर से हम मेटल का जो नोज़ल है वो फिट करते हैं। देखिए इस तरीके से ऊपर की तरफ से इसे लगाते हैं, जब इस तरीके का प्लास्टिक वाला हम यूज़ करते हैं तो। और इसके ऊपर एक इस तरीके का आता है इसे टाइट करने के लिए नोज़ल को, तो अच्छी तरीके से टाइट कर लें। अब हमें कोन में क्रीम को डाल लेना है। तो बहुत ज़्यादा क्रीम हम नहीं भरेंगे इसमें। अच्छी तरीके से डालने के बाद प्रेस करके क्रीम को नीचे की तरफ कर दें और उसके बाद ऊपर की तरफ अच्छे से टाइट से हमें रबड़ लगा देना है। तो एकदम टाइट से जो है क्लोज़ कर दें इसे। अब क्रीम अप्लाई कर लेंगे जो लेयर्स हमने कट करके रखे थे। नाइफ, चम्मच, किसी के भी हेल्प से जिससे आपको आसानी हो क्रीम को इस तरीके से फैला लें। अब यहाँ पर मैंने ले लिया है वाइट कंपाउंड chocolate. तो chocolate को मैंने छोटा-छोटा टुकड़ा करके ग्राइंडर जार में डाल के इसको महीन कर लिया था। आप ग्रेटर से भी ग्रेट करके वाइट chocolate को इस तरीके से ले सकते हैं। अब यहाँ पर क्रीम अप्लाई करने के बाद अपने टेस्ट के हिसाब से जितना वाइट chocolate पसंद हो उस हिसाब से हम यहाँ पर डाल देंगे इसमें। अब दूसरा लेयर मैंने रख कर इसके ऊपर भी मैं क्रीम लगा रही हूँ, तो इसे भी अच्छी तरीके से फैला लें। इसके ऊपर भी हम वाइट chocolate डाल देंगे, तो जितना पसंद हो उस हिसाब से आप डालें। यहाँ पर मैंने निशान लगा दिए हैं ताकि केक को सजाने में आसानी हो। तो अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी इजी सा डिज़ाइन आप बना लें जो आपको अच्छा लगता हो। मैंने बहुत ही इजी तरीके से डिज़ाइन बताया है जो कोई भी बना सकता है, जो पहली बार बना रहा हो वो भी। अब चेरीज से इसे सजा देंगे ताकि ये और भी खूबसूरत लगे।
White Forest Cake हमारा तैयार हो गया और बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही यमी होता है ये। तो उम्मीद करती हूँ आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ज़रूर ट्राई करके देखिएगा इस रेसिपी को। और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरी वीडियोस पसंद करते हैं तो ज़रूर मेरी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आगे भी आपसे शेयर करती रहूँ। तो एक नई वीडियो लेकर बहुत जल्द आऊँगी। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़। Thank you for watching.